राच्छस आजागे देवा यहाँ पर फिल्म सलार को इंडिया में और दुनिया वर में मिली है तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिल्म सलार के साथ दिनों के इंडियान और वर्लड वाइट बॉक्स आफिस कलेक्शन्स के बारे में जानने वाले हैं दोस्तों कि इस फिल्म ने इन साथ दिनों में दुनिया वर में किन किन रिकोर्ड को तोड़ा है कि ये फिल्म डंकी को बॉक्स आफिस पर पीछे कर पाई है या नहीं तो वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखेगा अगर आप भी सलार का इंतजार बेस अबरी से कर रहे थे सुपरिश्ट्रा प्रभास के डाहाट फैन से पुछले शुरुवात करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप से भी जानते हैं कि सलार एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जैसे कि आल और एडिया में लगबख साढ़े चार जार स्क्रिंस पर हिंदी, तामिल, तेलगु, कंदार और मल्यालम भाशा में रिलिस किया गया है इस फिल्म के लीड में दोस्तों आपको सुपरिश्टा प्रभास के अलावा प्रित्वीरा सू कुमारन, शुरूती हसन और जगपती बाबु नजर आए हैं तो वहीं दोस्तों इस फिल्म का डिरेक्शन क्या है केजीएफ और केजीएफ टू जैसी बैतरिन ब्लॉकबस्टर फिल्म में बना चुके प्रशांत नील ने दोस्तों बता दे आपको कि आल और एडिया में तो इस फिल्म को जहां आपने पहले ही दिन एक हिस्टोरिकल ओपनिंग मिली लेकिन दोस्तों उम्मीदों से कही बैटर ओपनिंग इस फिल्म को आवरसेस में भी मिली सुपरिश्टर प्रभास के फैन फोलिंग का अंदाज आप इसी से लगा सकते हैं दोस्तों कि इस फिल्म ने क्रिटिक्स ने इस फिल्म को अच्छी रेटिंग्स दी यही वज़ा है दोस्तों कि इस फिल्म ने अपने शुरुवाती तीन ही दिनों में 400 करोड रुपे के आखड़े को दुनिया बर के बॉक्स आफिस पर पार कर दिया था लेकिन अगर बात कि जाए इस फिल्म के आब विगडेस के कलेक्शन के दोस्तों अपने विगडेस में भी ये फिल्म बॉक्स आफिस पर काफी अच्छा होल्ड करती ही नजराई अगर बात कि जाए इस फिल्म के All India Net Box Office Collections के दोस्तों इस फिल्म ने जहाँ अपने चोथे दिन 47 करोड रुपे की नेट कमाए की जिसमें दोस्तों हिंदी से इस फिल्म के कलेक्शन्स 16 करोड रुपे की रहे अपने पांचवे दिन इस फिल्म ने 27 करोड रुपई कमाए जिसमें हिंदी से इस फिल्म ने कमाए 9 करोड 50 लाख रुपई तो वहीं दोस्तो कल अपने č тон य दिन भी इस फिल्म के collections में शेम होल्ड देखने को मिला और इस फिल्म ने कमाए हैं 22 करोड रुपे और दोस्तो हिंदी में इस फिल्म के कलेक्शन्स कल भी 9 करोड रुपे के आखड़े को टेच करने में कामेब रहे हैं ऐसे में दोस्तो इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो अल इडिया नेट बॉक्स आफ़िस पर 302 करोड रुपे के आखड़े को टेच करने में कामेब रहा है जिसमें दोस्तो हिंदी से इस फिल्म ने 88 करोड रुपे ही कमाए कर ली हैं बात की जाए वर्डवाइट बॉक्स आफ़िस की दोस्तो बताते चले आपको कि ट्रेड फिगर्स के हिसाब से तो ये फिल्म एडियन बॉक्स आफ़िस पर और दुनिया बर के बॉक्स आफ़िस पर 480 करोड रुपे कमा चुकी है लेकिन दोस्तो बता दे आपको कि इस फिल्म के जो प्रोडुसर्स फिगर है उस हिसाब से इस फिल्म ने 580 करोड रुपे के आखड़े को अपने पहले हपते में पार कर चुकी है और दुनिया बर के बॉक्स आफ़िस पर एक आल टाइम ब्लोक्बस्टर बन चुकी है लुक्स आफिस पर बन चुकी है दोस्तो बता दे चले आपको कि इया फिल्म आज इंडिया ने नेट बॉक्स आफिस पर आसानी से जहां हिंडी में ही रुपे का होगा और दोस्तों ये फिल्म कल 100 करोड के क्लब में सामिल होने वाली पैर इंडियर सूपरिष्ठा प्रभास की पांचवी हिंदी फिल्म बन चुकी होगी आपको क्या रखता है दोस्तों क्या सुपरिष्ठा प्रभास की फिल्म सलार बॉक्स आफिस पर हिंदी में डंकी के 150 करोन रुपे के रिकोर्ट को पीछे कर पाए गया नहीं हमें अपने राय कमेंट करना बिल्कुल ना भुलिएगा और दोस्तों बॉक्स आफिस बॉलेडर साउस से जुड़ी सभी वड़ी अब डेट्स के लिए आपके किनल रिव्यू बाजार को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा धनेवाज जहीं जे भारत